Automatic phone display line problem. दोस्तों यहाँ पर सुबह सुबह मैं उठा तो ऑटोमेटिक से मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर खुद ही ये लाइनिंग का इशू आ गया। तो ऐसे में ना ही मेरा मोबाइल फोन कभी नीचे गिरा, ना ही पानी में गिरा, एकदम बढ़िया तरीके से न्यू फोन है, लेकिन ऑटोमेटिकली सुबह सुबह मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो ऐसे में मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ, यूट्यूब को ओपन कर रहा हूँ, तो कंटिन्यू आपको डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। कुछ भी यहाँ पर सर्च मारूंगा, जैसे कि आप देख रहे हैं कंटिन्यू यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन के डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, आपके सामने यहाँ पर मैं फेसबुक को ओपन कर दूंगा, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं रिफ्रेश भी कर दूंगा, तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद अब यहाँ पर किसी दूसरी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पर कुछ भी किसी भी एप्लीकेशन को सर्च करने जाऊँ तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास भी किसी कंपनी का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी ऑटोमेटिक से कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है, तो यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कलरफुल लाइनिंग का इशू आ रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ग्रीन लाइनिंग का इशू आ रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूँ। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ठीक एक मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर दिया। अब यहाँ पर आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कोई भी लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिला होगा। आपके सामने यूट्यूब को ओपन करूंगा, यूट्यूब पर सेम वैसे ही दोबारा कुछ भी सर्च कर देंगे। जैसे यहाँ पर मैं सर्च करूंगा तो कोई भी आपको लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिला होगा। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद आप किसी दूसरी एप्लीकेशन को फेसबुक को ओपन करूंगा, आपकी आंखों के सामने रिफ्रेश करूँ तो कोई भी आपको लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो अभी से वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। तो यहाँ पर डिस्प्ले पर ऑटोमेटिक लाइनिंग के इशू को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फीचर आएंगे, वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का, साउंड एंड वाइब्रेशन का, नोटिफिकेशन का, ऐप्स का, सिक्योरिटी का, लोकेशन का। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको देख रहा होगा नीचे नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नीचे ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे क्या करेंगे आ गया स्क्रीन शॉट के नीचे सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, बॉटम में आपको दो ऑप्शन होंगे, डेटा यूजेज का, स्टोरेज यूजेज का। तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक करना है।
बैक आने के बाद यहाँ पर आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो अगेन सेटिंग का सेम वैसा ही इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं करना है, आपके सामने छह सात ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो। तो reset setting, reset all setting एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। आपको तीसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप उसको लगा देंगे, लगाने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन और एक बार क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट हो रही है, बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अभी आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ऑटोमेटिक जो लाइनिंग का इशू आएगा वो सॉल्व नहीं होगा। अब आपको अपने मोबाइल फोन में कौन सी लास्ट एंड फाइनल सेटिंग ऐसी करनी होगी जिस सेटिंग्स को एनेबल करते ही तुरंत आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर जो लाइनिंग का इशू ऑटोमेटिक से हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व होने वाला है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन आए। तो रिस्टार्ट और रिबूट जो एक ही चीज है, आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट सेटिंग यही करनी है। आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आपको तीन से चार मिनट का वेट करना है। ठीक तीन से चार मिनट के अंदर अंदर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर लाइनिंग की प्रॉब्लम जो ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगी। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप भी अपने मोबाइल फोन में डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व करते हैं। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.